नमस्कार आप देख रहे हैं आज तक आपके साथ मैं हूं मिराख्शी पंपाली पिछले छे दिन से दिल्ली में सफाई नहीं हो रही क्योंकि सफाई कर्मचाई हरताल पर है आज हरताल का सात्वा दिन है और स्थिती ऐसी है कि हरताल तूटने की सूरत नजर नहीं आ रही सफाई कर्मी वक्त पर वेतन न मिलने को देकर हरताल पर है लेकिन MCD का कहना है कि उनके पास वेतन देने के लिए पैसे नहीं है वहीं दिल्ली सरकार कहती है कि उसे अपनी तरफ से जितना पैसा देना था दे चुकी है ऐसे में सवाल उटता है कि कौन देगा सफाई कर्मियों को पैसा और कैसे उठेगा दिल्ली का कूड़ा दिल्ली को वर्ल्ड क्लास सिटी बनाने का सबना देखने वालों के लिए ये तस्वीर किसी बुरे समने के जैसी है पिछले च्छे दिनों में दिल्ली की सडकों के किनारे बने कुड़ा घर और सडकों के बीच का भेद खत्म हो चुका है कूड़ा घर कहां और सडक कहां लोगों के लिए ये पैचान मुश्किल हो चुकी है क्योंकि यहां हर तरम कूड़ा ही कूड़ा बिखरा पड़ा है सबसे बुरा हाल पूर्वी दिल्ली का है चाहे दिल्ली के डिप्टी सियम मनीज सिसोदिया का इलाका पड़पड गंज हो या फिर कृष्टा नगर ओकला संगम विहार या फिर लक्ष्मी नगर दिल्ली के किसी भी कोने में आप चले जाएगे आपको कूड़ा घर ढूनने की जरूरत नहीं पड़ाई क्योंकि आपके सपनों का शहर कूड़ा घर में ही तबदील हो चुका है और बड़ी ही बेतुगी उससे मैं तो केज जिवाद सरकार से कहूँगा या तो इनको बर्खास किया जाए या फिर सफाई उनिवस्ता कुछारू रूप से जैसे यहां पहले चलती थी वैसी चलाई जाएगे दरहसल वेतन और बकाया भुकतान की मांग को लेकर दिली के सफाई कर्मचारी हर्टाल पर 23 ऑक्तोबर से हैं हाला कि हर्टाल के दो दिन बाद सफाई कर्मचारीों के गुट ने हर्टाल तोडने का ऐलान कर उमीदे जगाई थी अचानक पार्टी के पास से फोन आया और हमें बुलाया कि हमें दिली पार्टी जी की तरफ से ओफर आया कि आप हमारे पास आए कम एक बार हमारे से बात कर लेजी आप लोग तो उनके कारले में हम सारे पाज़िकरी पहुंचे वहां उन्होंने सारी वाज समझने के इस एलान पर अमल हो पाता और अगली सुबह कर्मचारी दिली की सफाई में जुट पाते इससे पहले ही दूसरे गुट ने उन्हें काम पर ना लौटने के लिए मना लिया लिहाजा कर्मचारीों के फूट के बावजूद 6 दिनों से अर्दाल जारी है और सडकों पर गंध मचा हुआ है अज तक लगातार दिली वालों की इस परिशानी को सरकार के सामने रख रहा है हमारे तमाम रिपोर्टर लगातार उन इलाकों की तकलीफे दिखा रहे है जहां गंदगी से लोगों का जीना मुश्किल हो रहा है देखे पिछले चार दिनों में किस तरह दिली के अलग-अलग इलाकों में कूले का पहाड बनता चला गया साफ है तारीख बदलती गई, कूलों का अमबार लगता गया सरकार बेफिक्र है और सफाई कर्मचारी सडकों पर है अपनी मांगों को नजरंदाज होता देख सफाई कर्मचारियों ने घल दिली की सडकों पर जोरदार प्रजशन किया दिली के सीम अर्विन के जिवाल के खलाब नारिबाजी करते हुए सफाई कर्मचारी इंडो अफ्रीकी समिट के आईजन स्थल इंदरा गांधी स्ट्रेडियम की तरफ जा रहे थे रास्ते में जब पुलिस ने रोका तो सडकों पर कच्रा बिखिर दिया दिवाली करीब है त्योहार के मौके पर शहर को चकाचक रहना चाहिए लेकिन दिली कुडा घर में तब्दीर हो चुकी है ऐसे में सबसे बड़ा सवाल ये है कि क्या दिली वालों की दिवाली गंदगी के बीच मनेगी और अगर ऐसा है तो फिर इसका कुसूरवार कौन है प्रियंका सिंग, पंकजैन, रोहित मिश्र के साथ, रवीश पाल सिंग, दिली आज तक वाकि इन तस्वीरों से साफ है कुड़े के धेर पर बैठी है दिली सफाई कर्मी अपनी मांगों पर अड़े हैं तो दिली सरकार हाथ खड़े कर चुकी है ऐसे में नैशनल ग्रीन ट्राइबनल यानि एन जी टी ने दिली सरकार और तीनों नगर नेगमों को नोटिस जारी कर दो दिन में कुड़ा साफ करने को कहा है सडकों पर दिली सरकार के खलाप नारे लग रहे हैं कुड़ा हटाने की जगएं सफाई कर्मचारी धर्ना प्रदर्शन कर रहे हैं तिली को साफ सुत्रा बनाने की जगएं सफाई कर्मचारी पुतला भूक रहे हैं दिल्ली की दुरतशा पर जब राजधानी की सत्ता पर काबिज लोग नहीं जागे तो National Green Tribunal यानी NGT हरकत में आ गई दिल्ली की सरकों पर फेले कूड़े को लेकर NGT ने सभी Σिविक एजन्सियों को नोटिस जारी कर, 30 ओक्तोबर तक कूड़ा साफ करने के आदिश दिये हैं NGT ने दिल्ली सरकार का आदिश दिया है कि वो दिल्ली की सफाई में सिविक एजन्सियों का भरपूर सायोग करे सिविक एजिंसियों से तालमेल बना कर काम करने की भी नसीहत दी है। बावजूद इसके सफाई के मोचे पर दिली के हालत बद से बत्तर होते चली गई। अब देखना दिल्चस्प होगा कि कल तक की जो समय सीमा NGT ने खींची है उसका पालन हो पाता है या नहीं। और किया है उसमें ये इंटीमेशन ओफ दिस ओडर को बोला गया है कि इमीजेटली इनफॉर्म किया जाए चीफ सेरेटरी डेली को बाई फैक्स एंड टेलीफोनिकली। दिल्ली वाले तो उमीद यही करेंगे कि NGT की कोशिश रंग लाए लेकिन दिल्ली जिस तरह से सियासत के दो पाटों में पिस रही है उसे देखते हुए कुछ भी कहना मुश्किल है। कचित रूप से डिल्ली पुलिस की फिटाई में मारेगा एक शक्स के परजनों से मिलने कल सीम के जिवाल जब नरेला पहुँचे तो सीम के सामने डिल्ली की गंदगी का भी मुद्दा उठा लेकिन मुख्यमंत्री साफ साफ कुछ भी बोलने से बचते नज़र आए। तो क्या दिल्ली के हालात अभी नहीं सुधरेंगे क्या प्रधान मंत्री मोदी के स्वच भारत अभियान के रास्ते में रूड़ा बने की दिल्ली? एक तरफ देंगू जैसे बेमारी पर काबू पाने के लिए दिल्ली सरकार और M.C.D. करोड़ रुपया खर्च कर चुके हैं तो दूसरी तरफ सफाई करमचारियों की हरताल के बाद दिल्ली की सड़कों पर कुड़ा साफ तोर पर हर जगा नज़र आ रहा है आज तक ब्यूरो दिल्ली की कई लाकों में गंदगी का अमबार लगा हुआ है सवाल उटता है कि ये साफ कैसे होगा क्योंकि जिन्हें ये काम करना है वो आरोपो प्रत्य आरोपो में लगे हुए है देखे दिल्ली की सफाई पर कैसे हो रही है सियासत एक तरफ भवे राश्टपती भावन का खूबसूरत नजारा और दूसरी तरफ गंदगी का अमबार ऐसे वक्त में जब राजधानी में 54 अफरीकी देशों के महमान मौजूद हैं दिल्ली में कूले का पहार खड़ा हो रहा है यकिनन ये अच्छी तस्वीरे पेश नहीं कर रही है ऐसे में सवाल पूछना लाजमी है कि कूले के धेर में तबदील होती दिल्ली का कुसूरवार कौन है बेशक दिल्ली में सरकार आम आगमी पार्टी की है लेकिन दिल्ली की सत्ता सरश्टना की वजह से ये मुद्दा सियासी हो चला है दिल्ली सरकार बीजेपी पर दोश मढ़ रही है क्योंकि दिल्ली की सफाई का जिम्मा नगर निगम का है और नगर निगमों पर बीजेपी काविज है दरसल सफाई करमचारी सेलरी और बकाया भुक्तान के मुद्दे पर हरताल पर है MCD का कहना है कि वो सफाई करमचारियों को सेलरी इसले नहीं दे पा रही क्योंकि दिल्ली सरकार से पूरा पैसा नहीं मिल रहा लेकिन दिल्ली सरकार इन आरूपों को सिरे से नकार रही है कि रिवल सरकार का दावा है कि उसने नगर निगमों को पहले से ज्यादा पैसा दिया है पंकर जैन और कुमार कुणाल के साथ रोहितमिश्रा दिल्ली आज तक कि उसे ज्यादा पाइसा आरूपों को पहले से नहीं मिल रहा है